क्या करें, बाल लंबे तो हैं लेकिन उनमें ना ही कोई शाइन है ना ही चमक है। बाल बहुत ज़्यादा ड्राई डैमेज से रहते हैं, बिल्कुल फ्रिजी से हैं, बिल्कुल बालों में जान नहीं है, दिल तो कर रहा है कटवाई दे। तो रुकिए रुकिए रुकिए, कहीं मत जाइए, आपके प्रॉब्लम का सल्यूशन बस इसी वीडियो में है। hello everyone, Namste, स्वागत है आप सबका अपने चैनल Khushu Beauty Care में। दोस्तों, अगर से आपके बाल लंबे भी हैं, घने भी हैं, लेकिन अगर से उनमें ना ही कोई चमक है और ना ही कोई शाइन है, बाल स्मूथ नहीं है ना, तो वो बिल्कुल बेकार ही लगते हैं। ऐसे बालों का कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो आज के आप इस रेमेडी को ज़रूर फॉलो करिए। इसके एक बार के ही इस्तेमाल से आपके बालों में शाइन आएगी, आपके बाल स्मूथ होंगे, आपके बाल सिल्की होंगे, स्ट्रेट हो जाएंगे धीरे धीरे। तो इसे आप ज़रूर बनाएं। इसे बनाने के लिए आपको लेना है एक केला। घर में आप जब भी केला लाते होंगे ना, तो एक दो केला लास्ट में बच जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पक जाता है और उसे कोई खाता भी नहीं है। तो ऐसे में मैं ऐसे ही केले का ही hair mask प्रिपेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं एक केला ली हूँ और then इसमें ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून राइस, पका हुआ चावल। चावल में बहुत सारे ऐसे गुड प्रॉपर्टीज होती है जो कि आपके बालों को शाइनी बनाती है, आपके बालों को स्ट्रेट करती है, साथ ही बालों को स्मूथ बनाती है। Then आपको इसमें ऐड करना है दो स्पून हनी। हनी हमारे बालों को प्रॉपर तरीके से नरिश्ड करता है, उन्हें मॉइस्चराइज करता है। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि हनी हमारे बालों को वाइट करता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हनी में बहुत सारे ऐसे गुड प्रॉपर्टीज होती है जो कि आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा शाइनी स्मूथ बनाती है। Then आपको इसमें लेना है मलाई वन टेबल स्पून, जो हम घी निकालने के लिए घर में मलाई रखे रहते हैं वही लेना है। और इन सबको आप अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए, बिल्कुल महीन पेस्ट बनाइएगा ताकि जब आप इसे अपने बालों में अप्लाई करें तो इसका कोई भी कण आपके बालों में अटके नहीं, वरना हेयर वॉश करने में ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। मैं ये जो ग्राइंड की हूँ, एक दो मोटे इसमें है ग्रेनुअल्स, उसे मैं निकाल दूँगी। और आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल सा हेयर स्मूथनिंग क्रीम जो है वो बनकर रेडी हो गया है। और अब आपको इसमें ऐड करना है one tablespoon castor oil. जी हाँ दोस्तों, अगर से आपके पास कैस्टर ऑयल नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। कोकोनट ऑयल भी नहीं है तो आप ऑलिव ऑयल भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करके आपको इसे यूज़ कैसे करना है ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसे यूज़ करने के लिए आपको पहले अपने बालों को शैम्पू कर लेना है, then आपको इसे अप्लाई करना है अपने पूरे बालों में अच्छे से। शैम्पू करने के बाद इसे अच्छे से अप्लाई करिए और एक घंटे रखिए, उससे ज़्यादा आपको नहीं रखना है। इसे अप्लाई करके आप एक शावर कैप के हेल्प से उसे कवर कर लीजिए ताकि वो हार्ड ना हो और हेयर वॉश करने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो।
तो आप देख सकते हैं कि मैं अपने बालों को वॉश कर चुकी हूँ और आपको ये लग रहा है कि ये बस हेयर मास्क का कमाल है, तो आप बिल्कुल विश्वास कीजिए ये सिर्फ एक इस हेयर मास्क का ही कमाल है। मेरे बाल कितना ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ शाइनिंग हो गए हैं कि मतलब मैं क्या बताऊं। पहले मेरे बाल ना काफ़ी ज़्यादा हार्ड थे, ड्राई थे, डैमेज थे, लेकिन अब जो है इनका जो इन बालों में एक नई जान सी आ गई है। और दोस्तों हाँ, अगर से आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ऐसे ही मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मैं आप लोगों के साथ जो भी शेयर करती हूँ पहले उसे खुद यूज़ करती हूँ, ट्राई करती हूँ, देन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ।